अस्सलाम वालीकूम नमस्ते सस्त्रेगाल चलिए दोस्तों मैं हो दोस्त आपका दोस्त नसुरल्ला फिशिंग क्लाब यूटूब चानल के तरब से एक अच्छा सा बैट लेके आया हूं यह बहता हुआ पानी या रुका हुआ पानी तलाब डैम चानल जहां पर आप फिशिं इसको नोट कर लीजिए उसी तरह इस्तेमाल कीजिए फिर एक दोस्ता आपको 15 अगस्ट का एक आफर दे रहा हूं अगर आप 2260 रुपया देंगे तो 4 बाक्स हुख मिलेगा आपको 12 नमबर का 2 बाक्स और 13 नमबर का 2 बाक्स 12 नमबर के बाक्स में 100 हुख रहते हैं 13 नमब पाप पाँच फीडर दे रहा हूं 12 नमबर के दो बाक्स 13 नमबर के दो बाक्स 10 पाप पाँच फीडर इतना दे रहा हूं आप अगर चाहिए तो वह लिमिटेड आफर है कॉंटेट कीजिए मेरा वाट्स अप नमबर पे और अच्छे से हुख हैं एक किलो दो किलो तीन किल किलो चार किलो पांच किलो तक पी आप पकड़ सकते हैं उस पर उसूख पर अच्छा सा वह अच्छा वाला हुक है मैं उसका इमेज भी डालूंगा आप देख लीजिए और यह वीडियो देखने के बाद लाइक कीजिए शेर कीजिए दूसरों तक बाटिए वीडियो और जो भी रिजल्ट मिलता है मुझे मेरे वाट्स अप नमबर पर अपडेट दीजिए वाइट का चलिए दोस्तों अब जो जो चीज दालना है उस तप में दाल के बताता हूं देखिए यह बहुत गरम है अभी बना सोजी पलाओ सोजी कम से कम इसको कम से कम पचास ग्राम डाले आप गरम मैं अभी देखिए अभी बैल के आओं पचास ग्राम ज्यादा बनाना चाहते हो तो बना सकते हो पचास ग्राम बना लिजे दे लिजे इसको पचास ग्राम लेंगे तो देखिए घी देशी घी उसको दो स्पुन दा लिए 50 ग्राम लेंगे तो दो स्पुन देखें दो स्पुन घी दा लिए सोजी के सोजी दालने के बाद ने पचास ग्राम 50 ग्राम सोजी बैल सोजी दो स्पुन घी हो गया देशी की उसके बाद हनी लिजिए शहद एक स्पुन दा लिए प्यूर हनी है दोस्तों प्यूर शहद है इसको ठिकते रख से मिक्स कीजिए वीडियो कंपीट देखें दोस्तों बीच में छोड़ते हैं बदमें क्वाल करके पुषते हैं सर यह क्या चीज है यह क्या चीज है ठिक तरह से आप व्यूडियो देख लेंगे ना तो मुझे फोन करने की ज़रोती नहीं है इसको मिक्स करना है पहले ठीक तरह से जिसटीन पानी में बहुत देटक थीकतार नरम भी रहता है और पानी में बहुत देटक थीकता है बेता हो पानी होता ह О इसके बाद देखिए 50 ग्राम डालने के बाद में आप 25 ग्राम से 30 ग्राम बुना हुआ चने का अठा 25 से 30 ग्राम बुना हुआ चने का अठा करके देखे ऀसका रिजल्ट बोल यहां वाद में हुआ इसका कोप मुझी पकड़ेंगों से 126 गिवा significantly हुआ है है यार। शूख और मच्री के देखिए ये वो मिक्स हो गया उसके बाराम कम से कम 50 ग्राम ग्योहूं काटा गंदों काटा 50 ग्राम मिक्स होना ज़रूर हीاذ मिक्स किज्ए है आपको जितनी दिया तक मिकस कर सकते हैं जितना मिक्स होगा उतनी दे में ठीकेगा अगर मिक्स नहीं होगा तो फूर जाएका निकल जाएगा हूं से और बता रहा हूं फिर दुबरा एक बर 15 दागस्ट का आफर है 1260 रुपए में 4 बाक्स हुक 10 पापा 5 फीडर 13 नमबर के 2 बाक्स 12 नमबर के 2 बाक्स अगर आप 12 नमबर के लेंगे तो 100 हुक आएगा 13 नमबर के लिए तो एक बाक्स में 70 हुक आएगा लिमिटेड आफर है अगर आपको पापा फीडर नहीं चाहिए तो 1200 साड रुपए में आप सिर्फ चार बाक्स हुक ले सकते हैं दीके चने काटा हो गया भुनावा चना यहूं काटा सोजी पलाव हो गया घी शेद हो गया कम से कम 25 ग्राम मैदे काटा 25 ग्राम जादा माँ डालिए जितना जितना आप जादा बनाना हो तो बना सकते हो कोई बात नहीं कम से कम इतने के लिए देखें सोप का पोडर है सोप जो रहता है उसका पोडर है कम से कम दो स्पून बस जादा नहीं दो स्पून कि देखें दोस्तों मिक्स किया था स्किप किया था विडियो क्योंकि मिक्स करना पड़ेगा बहुत देर तक 15-20 मिन्ट हो जाएगा विडियो इसी दिए स्किप किया था अब चक्करी इसका रिजल्ट बताईए रिजल्ट भी अच्छा है कि सबर से काम लीजिए दोस्तों देखें आप गुच्चा हुगवे भी खेल सकते हो सिंगल हुगवे भी खेल सकते हो अगर आपको अभी ठीकनेस चाहिए बहुत देर तक रुपना है तो थोड़ा इसमें मईदा मिक्स कर लीजिए और कुछ नहीं और इसमें जब मिक्स करेंगे तो पानी जहां पर आप फिशिंग ले जाते होजी का पानी मिक्स कीजए घर में पानी मत जाले क्यूंकि भाद दालेंगे तो पानी की के लिए जबर्दस बैठ है और जहां पर बैठते हैं तो वह थोड़ा थोड़ा करके चराई करके भी दाल सकते हैं चराई की भी चराई हो जाएगी फुक बैट का फुक बैट भी हो जाएगा अगर चाहिए तो मेरे वाट्स अप नंबर पर आप कॉंटेट कीजिए लिमेटेड आउफर है बहुत दिन तक नहीं रहेगा तब तक हमारे पास मॉल स्टा के तब तक रहेगा